तो दोस्तों इस काम को करने के लिए सबसे पहले जो आपका काम करना है कि आपका कौन सा प्रोसेसर है वो वाला देख लेना है। तो इसके लिए अगर आप windows 7, 8 या 10 जो भी विंडोज़ यूज़ कर रहे हैं तो आपको टास्क बार में सिंपली राइट क्लिक करना है, फिर टास्क मैनेजर पे जाना है, तो ये ऑप्शन दिख जाएगा। लेकिन अगर आप windows 11 यूज़ कर रहे हैं तो टास्क मैनेजर को ओपन करने के लिए आपको अपना keyboard shortcut control shift plus escape key press करना पड़ेगा, तब ये आपके सामने ओपन हो गया आ जाएगा। उसके बाद आपको परफॉर्मेंस में क्लिक करना है। परफॉर्मेंस में आप जैसे क्लिक करोगे तो आपका यहाँ पे जो प्रोसेसर का नाम है यहाँ पे दिख जाएगा। जैसे कि यहाँ पे intel कोर, इसके बाद यहाँ पे जो होगा आई फाइव या जो भी है आपको यहाँ पे दिख जाएगा। तो इस जगह पे मैं, जैसे कि मेरा दिखा रहा है I five dash seven two double zero U, तो यहाँ पे आई फाइव या I three जो भी है, इसके बाद डैश के बाद जो नंबर यहाँ पे शो करेगा वो जनरेशन को दर्शाता है। ये सेवन है यहाँ पे, मतलब ये सेवन जनरेशन का है। अगर आपका टू होगा तो सेकंड जनरेशन का होगा, फाइव होगा तो यहाँ पे फाइव जनरेशन का होगा। लेकिन यहाँ पे अगर आपका नंबर, जैसे कि मेरा ये चार डिजिट का है, अगर आपका पाँच डिजिट का होगा तो जाहिर है आपका जो प्रोसेसर है वो टेन जनरेशन या इलेवन जनरेशन का होगा, वो आपको देख लेना है। इसके बाद आपको ब्राउजर को ओपन कर लेना है। ब्राउजर ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप करना है download center dot intel dot com, फिर आपको एंटर प्रेस कर देना है। अब यहाँ पे सर्च वाला बॉक्स में आपको टाइप करना है, बिल्कुल सेम टू सेम यहाँ पे जैसे लिखा हुआ है वैसे ही आपको टाइप करना है, फिर आपको एंटर प्रेस कर देना है। फिर यहाँ पे देखिए ये पेज ओपन होके आ गया है। तो आपको इस सारे ऑप्शन में से ग्राफिक्स वाला जो ऑप्शन है वो उसको आपको देख लेना है, यानी कि उसको सिलेक्ट कर लेना है। देखिए यहाँ पे ये सेवन जनरेशन का प्रोसेसर है, तो यहाँ पे भी आपको एक बार चेक कर लेना है। सिक्स टू ट्वेल्व जनरेशन का प्रोसेसर अगर है तो उसमें ये वर्क करेगा। तो ये वाला हम लोग Download कर सकते हैं। आपको सिर्फ और सिर्फ ये ग्राफिक्स वाला ड्राइवर ही Download करना है, क्योंकि यहाँ पे ग्राफिक्स वाला को install करना है। तो यहाँ पे Download वाला ऑप्शन को सिलेक्ट नहीं करना है, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे जिप वाला ये जो वर्जन होगा इसके ऊपर क्लिक करना है। अब जैसे Download कंप्लीट हो जाएगा आपको ब्राउजर को क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद आपको Download फोल्डर में जाना है। अब Download फोल्डर में आपको ये जिप वाला फोल्डर दिख जाएगी, इसको आपको एक्सट्रैक्ट कर लेना है, राइट क्लिक करना है, फिर एक्सट्रैक्ट ऑल पे क्लिक करना है। अभी ये एक्सट्रैक्ट हो चुका है। अभी फाइल मैनेजर को क्लोज कर देते हैं। अभी आपको स्टार्ट मेनू के ऊपर राइट क्लिक करना है और यहाँ पे आपको डिवाइस मैनेजर को सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पे आपको डिस्प्ले एडेप्टर इसको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको एक्शन पे क्लिक करना है, फिर आपको ऐड लीगेस हार्डवेयर इसको सिलेक्ट करना है, फिर आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे install the hardware that manually इसको सिलेक्ट करना है, फिर नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे नेक्स्ट पर क्लिक करना है, यहाँ पे हार्डवेयर के ऊपर क्लिक क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको ब्राउज पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको दस पीसी के ऊपर जाना है, फिर Download फोल्डर में जाना है और यहाँ पे जो फोल्डर आपने एक्सट्रैक्ट किया तो उसके अंदर जाना है, फिर ग्राफिक्स में जाना है और यहाँ पे I G D L H sixty four इसको सिलेक्ट करना है, फिर ओपन पे क्लिक करना है। अभी यहाँ पे ओके पे क्लिक करना है, यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है।
यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पे जब तक install होता है आपको थोड़ा इंतज़ार करना पड़ेगा। तो ये जैसे आपके सामने यहाँ पे एक पॉपअप आ जाएगा कंप्लीट, यहाँ पे install कंप्लीट हो चुका है। तो फिनिश पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखिए intel Graphics Driver यहाँ पे आपका कंप्यूटर में शो हो जाएगा। तो अभी आपको सिंपली करना क्या है, आपको कंप्यूटर को रिस्टार्ट कर लेना। अब रिस्टार्ट जैसे ही करोगे आपका कंप्यूटर में ये ड्राइवर काम करने लग जाएगा। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। लाइक करने के साथ साथ दोस्तों से शेयर भी कर दीजिएगा। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, मैं मिलता हूँ आपके साथ कोई दूसरा टॉपिक में। तब तक के लिए गुड बाय।